जी नमस्कार, मैं aiims delhi से रवि कुमार गुप्ता आपका बहुत बहुत हार्दिक स्वागत करता हूं आपके अपने skeleton nursing के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे। तो आप सभी को पता है कि हम इस वीडियो के अंदर क्या बात करने वाले हैं, आप सभी लोगों ने टाइटल पढ़ लिया होगा। तो आज की जो क्लास में हम बात करने वाले हैं वो टोटल छुट्टियों के बारे में बात करेंगे कि एक NURSING OFFICER को, एक एम्स में NURSING OFFICER जो होता है उसको कितनी छुट्टियां पूरे सालाना में मिलती हैं। एक महीने की बात करेंगे और दूसरी बात हम करेंगे कि एक साल के अंदर टोटल छुट्टियां कितनी मिल जाती हैं उसको। तो आप बने रहिएगा मेरे साथ और अपने <clears throat> छुट्टियों के बारे में देखते हैं, ठीक है। सबसे पहली मैं आपसे बात करता हूँ <clears throat> कि एक NURSING OFFICER होता है उसको बहुत तो बेनिफिट्स होते हैं, बहुत अपनी लाइफ के अंदर बहुत बेनिफिट्स होते हैं। एक बार आपका स्ट्रगल पूरा हो जाता है उसके बाद, अ, टोटल मज़े ही मज़े होते हैं, कह सकते हैं हम कि कितने, अ, कितनी ज़्यादा सैलरी उसको मिल जाती है और कितने छुट्टियां उसको मिलती हैं। ऐसा नहीं होता है कि सर हमने एक बार जॉब पा ली तो हम अपने घर से दूर हो जाते हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं होता है। क्योंकि, अ, मैं कहता हूँ कि जब भी, जब भी कोई एम्स चूज करो आपका सिलेक्शन, अ, जल्दी हो जाए और उसमें आप, अ, सिलेक्शन का जब चॉइस भरते हो तो अपने पास वाला सबसे पहले आप भरो, क्योंकि आप घर से दूर नहीं जा पाते हो, आप घर से दूर नहीं जा पाते हो। कभी भी दो दिन का ऑफ पड़ा आप घर पे आ गए, कभी भी आप दो दिन की छुट्टी, एक दिन की छुट्टी लेके घर आ सकते हो, आ सकते हो नहीं आ सकते हो, दूर जाने से कोई मतलब नहीं है। तो मैं आपसे पपे-, उम, सबसे पहली जो बात करूंगा वो कौन सी करूंगा कि सर मंथली ऑफ क्या होते हैं, कि सर मंथली ऑफ क्या होते हैं। मंथली ऑफ की अगर हम बात करें तो बेटा मंथली जो ऑफ होते हैं इसका मतलब होता है कि वन मंथ में कितनी छुट्टियां होती हैं, वन मंथ के अंदर कितनी छुट्टियां आपको देती है सरकार, या फिर एम्स कितनी छुट्टियां देता है आपको एक मंथ के अंदर। DAY OFF का मतलब होता है कि जो आपके रूटीनली DAY OFF होते हैं, रूटीन जो DAY OFF होते हैं, रूटीन जो छुट्टियां होती हैं, रूटीन ऑफ जो होते हैं, उनके बारे में कहते हैं DAY OFF। आगे मेरी बात समझें बच्चों। पहली बात मैं आपसे करता हूं कि सर आपको जो मंथली ऑफ मिलते हैं वो आठ छुट्टियां मिलती हैं एक महीने के अंदर। पर मंथ कितनी छुट्टियां मिलती हैं बच्चों? आपको आठ छुट्टियां एक महीने के अंदर मिल जाती हैं। किसी भी गवर्नमेंट, किसी भी गवर्नमेंट नौकरी के अंदर इतनी सारी छुट्टियां नहीं मिलती हैं, सिर्फ और सिर्फ नर्सिंग कैडर के अंदर आपको आठ छुट्टियां का प्रावधान दिया गया है। कितनी छुट्टियां मिल जाती हैं बच्चों? एट छुट्टियां मिलती हैं। किसके अंदर? एक महीने के अंदर। किसी भी ऐसी कोई सी भी गवर्नमेंट नौकरी नहीं है जिसके अंदर आपको आठ छुट्टियां मिलती हैं। अदर की बात करता हूं तो अदर के अंदर मैं आपसे बात करूं कि अदर जो गवर्नमेंट, अ, हमारे एम्प्लॉय होते हैं या फिर हम कह सकते हैं जितनी भी जो गवर्नमेंट की, अ, जो जॉब होती हैं उनके अंदर हमें संडे की छुट्टी मिलती है। मिलती है क्या कि सर संडे की ही छुट्टी मिलती है? संडे तो कितने पड़ते हैं बच्चों? चार ही पड़ते हैं। कितने पड़ते हैं? चार ही पड़ते हैं। तो हम कह सकते हैं बच्चों कि किसी भी आ, किसी भी जॉब के अंदर इतनी सारी छुट्टियाँ नहीं होती है जितनी कहाँ होती हैं, NURSING OFFICER की लाइफ में होती है, नर्सिंग कैडर के अंदर होती है, नर्सिंग प्रोफेशन के अंदर होती है। तो आपने क्या देखा बच्चों कि आपको मंथली एट ऑफ मिलते हैं, कि कितने मिलते हैं बच्चों, एट ऑफ तो आपको DAY OFF मिल जाते हैं। इसका मतलब मैं आपको अगर आठ से तीस का आ, अगर मैं आपको तीस दिन में से बात करूँ कि सर आपको आठ तो छुट्टियाँ मिल गई, बचे कितने दिन की सर, बचे हमारे बाईस दिन। सिर्फ और सिर्फ आपको बाईस दिन की ड्यूटी ही करनी है। कितनी करनी है बच्चों? सिर्फ और सिर्फ ट्वेंटी टू डेज ही आपको एक महीने के अंदर नौकरी करनी होती है। क्या मेरी बात समझ में आई बच्चों? <laughs> बहुत बढ़िया। चलेंगे कि सर ई एल क्या होती है, कि सर ई एल क्या होती है? सर ई एल की फुल फॉर्म होती है EARNED LEAVE। क्या होती है बच्चों? EARNED LEAVE होती है। देखो EARNED LEAVE का मतलब होता है, अर्न का मतलब आप समझ सकते, समझ सकते हो कि इससे हम पैसे कमा सकते हैं। EARNED LEAVE, EARNED LEAVE का मतलब होता है कि सर ये कितनी मिलती हैं सर, एक, एक साल में तीस छुट्टियाँ मिलती हैं, thirty in one year, thirty in one year की ये सर एक साल के अंदर आपको तीस छुट्टियाँ मिलती हैं। कितनी मिलती हैं बच्चों? तीस छुट्टियाँ मिलती हैं। अगर मैं आपसे बात करूँ कि सर EARNED LEAVE का मतलब क्या है कि सर <clears throat> कि हमारा जब रिटायरमेंट होता है, रिटायरमेंट जब होता है बच्चों, तो रिटायरमेंट के ड्यूरिंग आप कितनी, रिटायरमेंट तक आप कितनी छुट्टियाँ इकट्ठी कर सकते हो EARNED LEAVE? आप तीन सौ छुट्टियों तक क्या कर सकते हो, ऐड कर सकते हो या इकट्ठी कर सकते हो। ये कभी भी कोलैप्स नहीं होती है, एक साल के बाद भी आपको ये मिल सकती है। जैसे आपने एक साल आपको छुट-, एक साल में आपने कुछ भी ई एल या सी, आपने ई एल नहीं ली है, इसका मतलब कि EARNED LEAVE आपने एक साल के अंदर नहीं ली है, तो आपकी नेक्स्ट मंथ कितनी हो जाएँगी बच्चों, साठ ई एल हो जाएँगी। मतलब कि ये जुड़ जाती हैं आने वाली साल के अंदर। क्या समझ में आई मेरी बात? मैं क्या कहना चाहता हूँ कि जब भी जो आने वाली साल होती है उसके अंदर जितनी भी छुट्टियाँ आपकी पिछली साल की बची होती हैं वो ऐड हो जाती हैं। सपोज that <clears throat> किसी बंदे ने क्या ले ली ई एल, अपनी एक साल के अंदर पंद्रह ई एल को खर्च कर दिया है, छुट्टियाँ उसने ले ली, किसी कारणवश उसको काम आ गया और उसने अपनी छुट्टियाँ ले ली या वो घूमने चला गया, तो उसकी जो पंद्रह बची छुट्टियाँ हैं वो एक जनवरी को, एक जनवरी को ऐड हो जाएँगी। और किसके अंदर ऐड होंगी कि पंद्रह, पंद्रह तो उसकी पहले की हैं और तीस जो नई आई हैं वो भी क्या हो जाएँगी सर, पैंतालीस हो जाएँगी। कितनी हो जाएगी टोटल? टोटल उसकी पैंतालीस ई एल हो जाएँगी। तो इसका मतलब ऐसे कर करके आप अपने पूरे जीवन काल के अंदर तीन सौ छुट्टियों तक, तीन सौ ई एल तक आप काउंट कर सकते हो, इकट्ठा कर सकते हो। और जब रिटायरमेंट होता है तो आपको तीन सौ ई एल का पैसा मिल जाता है। जितनी आपकी पे ग्रेड होती है उस हिसाब से आपको पैसा मिल जाता है। तकरीबन पंद्रह से बीस लाख रुपए तक आपको क्या हो जाता है, इसमें फायदा हो जाता है। कितना फायदा हो जाता है बच्चों? पंद्रह से बीस लाख रुपए तक का फायदा हो जाता है at the time of, at the time of retirement. आ गई मेरी बात समझ में बच्चों? ई एल का मतलब समझ में आया आप सभी को? बहुत बढ़िया।
मैं आपसे कुछ और बातें करता हूँ कि हम सर सीएल की बातें करते हैं कि सीएल के अंदर क्या देखने को मिलता है, कि सर सीएल के अंदर क्या होता है। अगर मैं आपसे सीएल की बात करूँ कि सर सीएल के अंदर क्या होता है, तो सीएल का मतलब होता है CASUAL LEAVE। क्या होता है बच्चों? CASUAL LEAVE। तो CASUAL LEAVE का मतलब, कैजुअल का मतलब होता है सर इमरजेंसी। इसको आप ऑन कॉल भी ले सकते हो, इसको आप ऑन कॉल भी ले सकते हो कि सर मैं आज, आज मुझे अर्जेंट काम आ गया है और मैं आज नहीं आ पाऊँगा, उसको आप क्या कहते हो? सी, सी एल कहते हो। कि सर सी एल कितनी मिलती है? कि सर 10 सी एल मिलती है एक साल के अंदर। कितनी मिलती है बच्चों? 10 सी एल मिलती है एक साल के अंदर। क्या कह रहा हूं मैं? एक साल के अंदर आपको 10 सीएल देखने को मिल जाती हैं और 10 सीएल में से आप क्या करते हो कि ये आपको 10 के 10 लेनी पड़ती हैं, क्योंकि ये अगले साल में जुड़ नहीं सकती। ये क्या हो जाती हैं? कोलैप्स हो जाती है। ये क्या हो जाती हैं बच्चों हमारी? कोलैप्स आपको देखने को मिल जाती हैं। ये क्या हो जाती हैं? कोलैप्स हो जाती हैं। इसको क्या कहते हैं हम? CASUAL LEAVE कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों? <laughs> CASUAL LEAVE कहते हैं। आगे मेरी बात समझ में कि ये क्या होती है कि सर एक साल में हमें लेनी ही लेनी पड़ती है, नहीं तो ये हमारी कोलैप्स हो जाती है, बेकार हो जाती हैं छुट्टियां। इसीलिए हम क्या करते हैं कि सर सीएल लगा दो, हमारी क्या लगा दो सर, सीएल लगा दो, हमें छुट्टी दे दो आज की, ठीक है। तो आपको दिसंबर के महीने तक ये क्या करनी होती है? ख़त्म करनी होती है। क्या मेरी बात समझ में आई बच्चों आपको? बहुत बढ़िया। सर एमएल की बात बता दीजिए, सर एमएल क्या होता है? सर एमएल का मतलब होता है MEDICAL LEAVE। क्या होता है बच्चों कि सर MEDICAL LEAVE। तो MEDICAL LEAVE क्या होती है सर? MEDICAL LEAVE कैसे लेते हैं? अगर मैं आपसे बात करूं कि सर MEDICAL LEAVE का मतलब क्या है, तो MEDICAL LEAVE कितनी होती है सर? तो 10 होती हैं। कितनी होती हैं? 10 इन 1 ईयर। कितनी होती हैं? 10 इन 1 ईयर होती है। कितनी होती है बच्चों? एक साल के अंदर 10 छुट्टियां मिलती हैं मेडिकल। और मेडिकल की अगर मैं आपसे बात करूं कि सर मेडिकल के अंदर कौन-कौन सी चीज़ देखी जा सकती है कि आपने अगर सपोज that <clears throat> दो तरीके का मेडिकल बनता है। मेडिकल जो होता है वो दो तरीके का बनता है। एक तो आप क्या बनवाते हो कि सर गवर्नमेंट में आपने दिखवा लिया, आपको दस्त बुखार हो गए और आपने अगर गवर्नमेंट के अंदर दिखवाया है तो आपको मेडिकल सर्टिफिकेट बना के देते हैं गवर्नमेंट वाले। और जब मेडिकल सर्टिफिकेट बना के देते हैं तो आपका सिर्फ मेडिकल ही उसके अंदर कटेगी, आपकी मेडिकल ही उसके अंदर कटती है। अगर आपने किसी प्राइवेट से झूठा मेडिकल बनवाया है या प्राइवेट में आपने दिखवाया है, सही दिखवाया है झूठा दिखवाया है, डजेंट मैटर, प्राइवेट में अगर आपने दिखवाया है तो आपकी ईएल कट जाती है। ईएल में वो काउंट होता है। किसके अंदर होता है बच्चों? वो ईएल के अंदर काउंट होता है। तभी तो कहते हैं जब भी आपको दिखवाना होता है या मेडिकल लेनी होती है तो आपको गवर्नमेंट हॉस्पिटल से ही लेना होता है, ताकि आपका मेडिकल में मेडिकल ही कट जाए। कि सर अब एक क्वेश्चन और पूछा गया है कि सर मेडिकल के, मेडिकल जो है कि एक साल में लेना कंपलसरी है, क्या ये हमारे आगे ऐड हो जाते हैं? कि सर ये ऐड हो जाते हैं हमारे आने वाली साल के अंदर। ये भी हमारे क्या हो जाते हैं बच्चों, हमारे नेक्स्ट ईयर के अंदर ऐड हो जाते हैं। आ गई मेरी बात समझ में कि सपोज that किसी बच्चे ने एक साल के अंदर किसी भी मेडिकल को नहीं लिया है तो उसके अगले साल कितने मेडिकल हो जाएंगे, बीस मेडिकल हो जाएंगे। और उसने उस साल भी नहीं लिया तो उसके तीस हो जाएंगे, उस साल भी नहीं लिया तो चालीस हो जाएंगे। ऐसे ऐसे करके क्या हो जाते हैं, ऐड होते रहते हैं। क्या मेरी बात समझ में आई आपको? बहुत बढ़िया। अब मैं आपसे बात करता हूँ जीएच का मतलब क्या है सर? जीएच का मतलब होता है गवर्नमेंट हॉलीडे। गवर्नमेंट हॉलीडे की छुट्टी भी हमें मिलती है, मिलती है नहीं मिलती है बच्चों? जैसे कि मैं आपसे बात करूं, हमें जो छुट्टियां मिलती हैं गवर्नमेंट हॉलीडे कि सर पंद्रह अगस्त की छुट्टी मिलती है, कि सर छब्बीस जनवरी की छुट्टी मिलती है और दो अक्टूबर की छुट्टी मिलती है। दो अक्टूबर को क्या मनाते हैं हम? गांधी जयंती मनाते हैं। क्या मनाते हैं बच्चों? गांधी जयंती मनाते हैं। तो ये तीन महीने जो होते हैं इनमें आपको नौ ऑफ मिल जाते हैं। कितने ऑफ मिल जाते हैं? नौ ऑफ मिल जाते हैं। ये तीनों महीने NURSING OFFICER के लिए बहुत अच्छे होते हैं क्योंकि इनके अंदर आपको नौ ऑफ मिल जाते हैं। अब जनवरी चल रहा है तो हमें भी पच्च-, हमें भी छब्बीस जनवरी की छुट्टी मिलने वाली है। इसका मतलब ये नहीं होता कि आपको छब्बीस तारीख को ही छुट्टी मिलेगी। अगर सबको छब्बीस, छब्बीस तारीख की छुट्टी दे दिया आपने तो ड्यूटी कौन करेगा, पेशेंट को कौन देखेगा, मरीजों को कौन देखेगा? इसलिए क्या होता है कि आपको नौ ऑफ मिल जाते हैं, किसी भी डेट को मिले लेकिन आपको नौ ऑफ पूरे मिल जाते हैं। आगे आपको बात समझ में? बहुत बढ़िया। चलेंगे ड्यूटी आवर्स की हम बात करते हैं कि सर ड्यूटी आवर्स कितने होते हैं, कि सर आपकी दो तीन शिफ्टें होती हैं। कौन-कौन सी शिफ्टें होती हैं? तीन शिफ्टें होती हैं। एक तो होती है सर मॉर्निंग होती है, एक होती है इवनिंग होती है और एक होती है नाइट होती है। क्या होती है? एक नाइट शिफ्ट होती है। अगर मैं आपसे मॉर्निंग शिफ्ट की बात करूं तो सर मॉर्निंग शिफ्ट जो होती है वो एट ए एम से लेके टू पी एम तक होती है, मतलब सुबह आठ बजे से सु-, अ, दोपहर के दो बजे तक ये शिफ्ट चलती है। इसका मतलब सिक्स आवर्स की शिफ्ट हुई, हुई या नहीं हुई? कि सर बिल्कुल हो गई। सर इवनिंग क्या होती है कि सर आपको दो पी एम से लेके और शाम को आठ पी एम तक की शिफ्ट होती है। कौन सी कौन सी होती है बच्चों? ई एम, अ, इवनिंग होती है। कि सर ये भी सिक्स आवर्स की शिफ्ट हो गई। अगर मैं आपसे बात करूं कि सर नाइट शिफ्ट कितनी होती है, कि सर नाइट शिफ्ट ट्वेल्व आवर्स की होती है हमारी, eight P M to eight A M तक की शिफ्ट होती है। कितनी होती है बच्चों? Eight P M to eight A M की शिफ्ट होती है, मतलब कि ये ट्वेल्व आवर्स की शिफ्ट होती है। कि सर ये तो हमारे साथ धोखा हो गया कि सर आपने बताया कि सर छः घंटे की शिफ्ट होती है, लेकिन नाइट शिफ्ट तो एट घंटे, आपने बारह घंटे की बता दी। कि सर नाइट शिफ्ट जो होती हैं बच्चों कितनी होती हैं टोटल नाइट शिफ्ट? कि सर छः ही करनी होती हैं, छः शिफ्ट कंपलसरी होती हैं। किसी बोर्ड के अंदर अगर आपके, आ, आपके अगर हम कह सकते हैं कि किसी बोर्ड के अंदर अगर स्टाफ ज़्यादा है तो ये चार भी हो सकती है, पाँच भी हो सकती हैं, लेकिन छः से ज़्यादा नहीं हो सकती, छः से ज़्यादा नहीं हो सकती, क्योंकि ड्यूटी आवर्स फिर ज़्यादा हो जाते हैं और वो रूल रेगुलेशन के खिलाफ है।
क्या आपको मेरी बात समझ में आई बच्चों कि हमारी छः ही नाइट हमें करनी होती हैं एक महीने के अंदर? कि सर आपने बताया कि सर 22 दिन की ड्यूटी होती है और 22 दिन में से आपने छः नाइट कर ली और नाइट के बाद बची कितनी सर हमारी? कि सर हमारे पास 16 ड्यूटियां बची। 16 ड्यूटी हमारी कैसे कैसे लगती हैं कि सर आपको आपके स्टाफ के अकॉर्डिंग आपकी आपके हिसाब से वो ड्यूटी लगा सकते हैं कि आपको कह सकते हैं कि आप मॉर्निंग कर सकते हो चाहे इवनिंग कर सकते हो। आ गई मेरी बात समझ में बच्चों? यहाँ तक कि क्लास में किसी को कोई डाउट रह गया हो तो प्लीज़ कमेंट करके वो पूछ सकता है। अगर मैं आपसे बात करता हूँ, सर एक क्वेश्चन और रह गया हमारा कि सर एक साल में 365 दिन होते हैं, कि सर एक साल में कितने पैंसठ कितने दिन होते हैं बच्चों? 365 दिन होते हैं। कि सर आपने छुट्टियां कितनी काउंट करवा दी हमें, कि सर ये तो बहुत सारी छुट्टियां हो गई। कि सर कौन कौन सी छुट्टियां, कि सर आपने DAY OFF के बारे में बताया, अच्छा DAY OFF कितने होते हैं? कि सर 8 होते हैं। अगर इसको 8 से 12 से गुना करें तो कितनी आ गई? बारह अंटे छियानवे छुट्टी तो ये हो गई। अगर मैं आपसे ईएल की बात करूं कि सर ईएल तो आपने 30 बताई हैं तो 30 हमारी ये हो गई। कि सर सीएल कितनी बताई है? कि सर 10 बताई हैं। और जीएच कितने बताए हैं? कि सर 3 बताए हैं। कितने बताए हैं बच्चों? हाँ, 3 बताए हैं। और मेडिकल कितने बताए हैं बच्चों आपने? कि सर 10 मेडिकल बताए हैं। कितने बताए हैं बच्चों? 10 मेडिकल बताए हैं। अब इनको जरा काउंट करना कितनी छुट्टियां हो गई हमारे पास। अगर मैं आपसे बात करूं तो 10 और 10 20, और अगर मैं आपसे बात करूं तो छियानवे, छियानवे और 30 एक सौ छब्बीस, एक सौ छब्बीस और 10 एक सौ छियालीस, एक सौ उनतालीस, एक सौ उनचास छुट्टियां हो गई हैं भैया। कि मतलब भैया इसके अंदर 365 दिन में से एक सौ उनचास छुट्टियां आपको देखने को मिलती हैं। कितनी छुट्टी होती हैं बच्चों? एक सौ उनचास छुट्टियां देखने को मिल जाती हैं। इसका मतलब कह सकते हो कि सर <clears throat> 12 महीने में से मतलब कि 12 मंथ की अगर ड्यूटी हमारी होती है या फिर एक साल हमारा 12 मंथ का होता है तो आपको तकरीबन 5 महीने की छुट्टी मिलती है। कितनी मिलती है बच्चों? तकरीबन 5 महीने की छुट्टियां आपको देखने को मिल जाती हैं। क्या ये जॉब अच्छी है या बुरी है आपको डिसाइड करना है और अपने ड्रीम जॉब को पाना है। देखो जो भी बच्चा नर्सिंग फील्ड में है वो तो किसी भी कारणवश किसी भी चीज़ में किसी चाहे कुछ भी हो जाए ये जॉब तो लेके ही रहनी है उसको, ये जॉब तो लेके ही रहनी है, क्योंकि भैया ये जॉब ना, ये जॉब नहीं है, ये भगवान का दिया हुआ प्रसाद है। हम कह सकते हैं कि इसके अंदर बहुत सारी छुट्टियां हैं। कितनी हैं बच्चों? कि ये तो बहुत सारी छुट्टियां होती हैं बच्चों, किसी भी फील्ड के अंदर इतनी सारी छुट्टियां नहीं मिलती हैं। और मैं अगर फीमेल्स की बात कर दूं ना यहाँ पे बच्चों, अगर मैं फीमेल्स की बात कर दूं तो फीमेल्स की तो मौज लग जाती है। एक बार प्रेगनेंसी में उसको कितनी मिलती है? जब भी डिलीवरी के टाइम आपको 6 मंथ का लीव दिया जाता है। कितने बच्चों का, कितने महीने का? डिलीवरी के बाद 6 महीने की छुट्टी दी जाती है आपको, 6 महीने की छुट्टी दी जाती है। इसका मतलब समझते हो? 6 महीने उसको घर बैठा जाता है और उसको बेसिक पे दिया जाता है।
कि सर बेसिक पे क्या होता है, कि सर बेसिक पे होता है जिस भी आप पोस्ट पे लगे हो, जैसे सपोज that nursing officer की पोस्ट पे आप लगे हो और उसकी आप जो लगने की जो हमारा बेसिक पे है वो चौवालीस हज़ार नौ सौ है। कितना है बच्चों? चौवालीस हज़ार नौ सौ है। तो चौवालीस हज़ार नौ सौ तो उसके अकाउंट में आना ही आना है। आगे मेरी बात समझ में बच्चों? तो ये बिना काम किए और घर पे बैठे हुआ है, घर पे बैठी हुई है वो फीमेल और इसके अकाउंट में इतने पैसे तो हर महीने क्रेडिट होने ही होने। क्या मेरी बात समझ में आई बच्चों? और एक बात अगर मैं आपसे बात करूँ, जब भी दिवाली आती है, जब भी दिवाली आती है तो सात हज़ार रुपये बोनस का और दिया जाता है। कितना रुपये दिया जाता है बच्चों? Every Diwali seven thousand seven thousand आपको क्या दिया जाता है? बोनस और दिया जाता है। ये बात भी आप ध्यान में कर लीजिएगा। तो ये समझ लो कि भैया इसके अंदर तो बहुत मज़े ही मज़े हैं। आपको एक बार जॉब को हासिल करना है, <clears throat> जैसे ही आप जॉब पकड़ते हो वैसे ही आपको मौज लग जानी है। तो आगे मेरी बात समझ में बच्चों, अगर आप छुट्टियों की बात करते हो तो छुट्टियाँ भरपूर हैं, सैलरी की बात करते हो तो सैलरी भी बहुत अच्छी है। अगर सैलरी पे आप कहोगे तो मैं एक, एक वीडियो आपके लिए लेके आऊँगा कि सैलरी पे भी हम वीडियो बना देते हैं कि सर सैलरी हमारी क्या होने वाली है, इसके ऊपर भी हम एक वीडियो बना देंगे। तो आपको आ, कुछ नहीं करना है, आपको बस पढ़ते रहना है, अपने ड्रीम को जल्दी से जल्दी हासिल करना है। कुछ अच्छे तरीके से पढ़ो, कुछ अच्छे प्लेटफॉर्म से पढ़ो। जैसे मैं आपको बताता हूँ हमेशा कि पढ़ने के लिए और समझने के लिए कंसंट्रेशन की ज़रूरत होती है। अगर आप किसी चीज़ को कंसंट्रेशन के हिसाब से पढ़ते हो, कंसंट्रेशन के साथ पढ़ते हो, तो उसको आप अच्छे से अच्छा जल्दी से जल्दी आप हासिल कर सकते हो। Thank you so much for being there. अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा ताकि हमें और आपको मोटिवेशन मिलता रहे। Thank you so much.